हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। gaur classes यानी मैथ्स भी एंड मस्ती भी। तो बच्चों, आप लोगों को याद होगा जो पिछला वीडियो था हमारा, उस पिछले वीडियो के अंदर हमने सीखा था कि जो Probability डेंसिटी फंक्शन होता है, जिसको हम पीडीएफ बोलते हैं, पीडीएफ नोट्स वाला पीडीएफ नहीं, ठीक है, Probability डेंसिटी फंक्शन क्या होता है और Normal Distribution क्या होता है, एरिया अंडर द कर्व किस तरह से हम उसकी हेल्प से निकालते हैं, ये सब चीज़ें हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस करी है, डिटेल में डिस्कस करी है, तो आई थिंक सबको क्लियर हो चुका होगा। तो जिन बच्चों को नहीं देखा वो बच्चे ऊपर आई बटन में जाके लिंक है उस पर क्लिक कर लें, क्लिक करके उसको देख लें और देखने के बाद फिर इस वीडियो पर आएँ, क्योंकि यहाँ पर हम करने वाले exercise 9.6 probability applied mathematics class 12th। अब जिसमें हमें क्वेश्चन जो निकालने हैं उसके लिए हमें जो Normal Distribution है उसका यूज़ करना है, ठीक है, उसकी टेबल का यूज़ करना है। टेबल भी हम कैसे यूज़ करते हैं वो भी ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं लास्ट क्लास में, फिर भी मैं यहाँ पर क्वेश्चन के साथ साथ आपको थोड़ा और क्लियर कर दूंगा। तो यहाँ
तो आगे कंटिन्यू करने से पहले एक चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। आप लोग अगर class 10th में हैं या फिर आपके छोटे भाई बहन class 10th में हैं और बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सिलेबस आपका कंप्लीट हो चुका है, अब आप एक सर्च कर रहे हैं कि ऐसा सैम्पल पेपर जिसको आप, जिसकी हेल्प से आप बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे से कर सको, क्योंकि बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद सैम्पल पेपर आपकी बहुत हेल्प करते हैं, क्योंकि आपको एक पूरा एक फॉर्मेट पूरा ऐसा मिलता है जैसे आप बोर्ड एग्जाम के अंदर एग्जाम देने वाले हो। आ, कई बार ऐसा होता है कि हम चैप्टर वाइज तो प्रैक्टिस कर लेते हैं, लेकिन जब बोर्ड एग्जाम, जब एक इकट्ठा पेपर की बात आती है तो वहाँ पर हम टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाते, समझ नहीं पाते कि किस तरह से टाइमली पेपर को कंप्लीट करें। तो उसके लिए ज़रूरत होती है एक सैम्पल पेपर की और एक अच्छे सैम्पल पेपर की जिसमें इस तरह के क्वेश्चंस डिज़ाइन किए गए हों जो आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हो, ये नहीं कि आलतू फालतू के क्वेश्चन डाल दिए। तो ऐसे एक सैम्पल पेपर है ये Educazone कंपनी का। तो इसके अंदर आपको आ, सभी सब्जेक्ट्स के पेपर मिल जाएंगे, जैसे ENGLISH LANGUAGE और LITERATURE का है तो सारे सैम्पल पेपर्स इनके अवेलेबल हैं हर सब्जेक्ट के। अब इसके अंदर सबसे पहले इन्होंने आ, जो आपको CBSE का जो 2023 में पेपर हुआ था वो पेपर आपको पूरा सॉल्व करके दे रखा है, ताकि आप पिछले पेपर को देख के समझ सके कि पेपर का लेवल किस तरीके का था और आपकी जो तैयारी है वो किस तरीके की है। इसके अलावा जो इस साल CBSE ने सैम्पल पेपर इशू किया है वो भी इसके अंदर आपको मिलेगा। उसके अलावा आपको 10 प्रैक्टिस सैम्पल पेपर इसके अंदर और प्रोवाइड किए गए हैं ताकि आप अच्छे से अपनी प्रिपरेशन को कंप्लीट कर सकें। तो ये Educazone का सैम्पल पेपर है, इसको आप परचेज करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, तो वहाँ पर जाके उस लिंक के थ्रू आप परचेज कर सकते हैं। रेट इसके रीजनेबल हैं, तो आप अपनी बोर्ड एग्जाम की जो प्रिपरेशन है उसको बूस्ट करने के लिए इन सैम्पल पेपर्स का सहारा ले सकते हैं, इनको आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि सैम्पल पेपर तो मार्केट में बहुत है, बहुत सैम्पल पेपर हैं, लेकिन एक अच्छे सैम्पल पेपर की आपको रिक्वायरमेंट होती है जो आपकी बोर्ड एग्जाम की जो नीड है उसको फुलफिल कर सके। तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और वहाँ पर जाके जिस सब्जेक्ट का भी आपको सैम्पल पेपर चाहिए वो आप वहाँ से जाके परचेज कर सकते हैं।
कर दूंगा। तो यहाँ तो अगर हम ये फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इस फर्स्ट क्वेश्चन में आपको सात आठ पार्ट दिए हुए हैं, तो कुछ पार्ट मैं यहाँ डिस्कस करता हूँ, कुछ पार्ट आप खुद ट्राई कर लेंगे, ठीक है। एक बार आप समझ लेंगे तो बड़े आराम से सारे पार्ट हो जाएंगे। अब यहाँ पर जैसे फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपको Probability फाइंड करनी है P Z less than one point nine. अब इसको जब हम एफ एक्स में कन्वर्ट करके लिखते हैं तो हम कुछ इसको किस तरह से लिखते हैं, अगर मैं फर्स्ट पार्ट की बात करूं तो इसको हम लिखेंगे एफ वन पॉइंट नाइन, ठीक है। एफ एक्स की टर्म्स में जब हम लिखते हैं, यहाँ पर एक्चुअली ये एक्स नहीं है, जेड आ जाएगा, एफ जेड की टर्म्स में हम लिख रहे हैं वन पॉइंट नाइन। अब जो टेबल हमारे पास होती है उस टेबल में जो वैल्यू हमें मिलती है, ठीक है, टेबल आपको दे रखी है पेज नंबर सेवन फोर नाइन पर, तो यहाँ पर जो वैल्यू आपको मिलेगी, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक ये जो बीच में लाइन है उसके नीचे जेड लिखा हुआ है, मतलब इस जेड की वैल्यू से लेफ्ट में जो भी वैल्यू है मतलब लेस देन वैल्यू, जैसे यहाँ पर है कि z less than one point nine, ठीक है, जेड की वैल्यू वन पॉइंट नाइन से कम होनी चाहिए। उसके लिए ये Probability distribution कर्व की आपको सारी वैल्यूज यहाँ टेबल के थ्रू दे रखी है। आपको टेबल के चांसेस कम में मिलेगी, आपको सीधी सीधी वैल्यू मिलेगी एग्जाम में, पर फिर भी टेबल देखना भी आपको आना चाहिए। तो अब इसके अंदर हम यहाँ पर देखेंगे वैल्यू वन पॉइंट नाइन, तो वन पॉइंट नाइन में हम क्या करेंगे, जो यहाँ लेफ्ट वाला कॉलम आपको दे रखा है इसमें वन पॉइंट नाइन पे जाएंगे। अब उसके आगे कोई नंबर नहीं दिया हुआ तो इसका मतलब जीरो कंसीडर करते हैं। ऊपर वाली में देखेंगे भाई जीरो जीरो कहाँ पर है, तो वन पॉइंट नाइन के सामने जीरो वाली टेबल पे जाएंगे तो वैल्यू है zero point nine seven one three, तो वैल्यू है zero point nine seven one three. I hope सबके पास बुक होगी जिसमें ये Probability distribution कर्व के जो वैल्यूज़ हैं वो आपको दे रखा होगा यहाँ पर, तो उसमें आप ये देख सकते हैं। अभी वीडियो में शायद इतना क्लियरली नहीं दिखाई दे रहा होगा, तो अपनी बुक में से आप ये देख सकते हैं। अब जैसा कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि जो वैल्यू है ना सारी लेफ्ट की वैल्यू आपको मिल रखी है, यानी जो भी वैल्यू दे रखी है ना उसके लेस देन का एरिया इस टेबल के थ्रू आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर आपसे वैल्यू पूछ ली ग्रेटर देन टू पॉइंट सेवन की, यानी लेफ्ट की वैल्यू ना पूछ के राइट की वैल्यू पूछ रहा है, तो राइट की वैल्यू बताने के लिए आप क्या करोगे, सेकंड पार्ट में इसको हम कैसे लिखेंगे, क्योंकि हमें पता है कि जो पूरा ये कर्व होता है ना, इस कर्व की जो टोटल वैल्यू होती है, जो इसका एरिया होता है, ये वन के बराबर होता है। तो उस वन में से वन में से हम माइनस करेंगे जो राइट वाला पोर्शन है, और सॉरी राइट वाला तो हमें निकालना है, तो लेफ्ट वाला जो पोर्शन है उसको माइनस करेंगे। अब जो लेफ्ट वाला पोर्शन है उसको कैसे लिखते हैं, एफ ऑफ दिस, तो हम यहाँ लिख देंगे एफ ऑफ टू पॉइंट सेवन। तो हमने क्या करा, जो टोटल में से जो टू पॉइंट सेवन के जो लेफ्ट वाला एरिया था वो कर दिया माइनस। अब माइनस करने के बाद आपके पास वैल्यू आ जाएगी। अब बस टू पॉइंट सेवन की वैल्यू टेबल से देख लो कि आपके पास वैल्यू क्या आ रही है टू पॉइंट सेवन की। अब टू पॉइंट सेवन में भी कुछ नहीं दे रखा आगे थर्ड डिजिट, तो इसका मतलब जीरो लेना है, तो इसमें वैल्यू है zero point nine nine six five, zero point nine nine six five. One में से आप इसको माइनस करोगे तो ये आ गया आंसर zero point zero zero three five, ठीक है। उसके बाद आएंगे हम थर्ड पार्ट पर। थर्ड पार्ट में कहता है कि z less than minus zero point eight four, ठीक है, लेस देन तो दे रखा है, ठीक है, लेस देन दे रखा है minus zero point eight four, इसका मतलब है कि हम इसको लिख लेते हैं f of minus zero point eight four, क्योंकि यहाँ पर लेस देन का साइन है तो इन टर्म ऑफ एफ ऐसे लिखेंगे। लेकिन जो टेबल में आपको वैल्यू दे रखी है वो पॉजिटिव वाली वैल्यू दे रखी है। अगर डायरेक्टली आपको नेगेटिव वाली वैल्यू दे दी, सीधा पुट कर दो, आंसर आपका आ गया। लेकिन अगर पॉजिटिव वाली वैल्यू दे दो तो क्या करेंगे, इसको भी आप लिख सकते हो one minus f of zero point eight four, ठीक है, क्योंकि माइनस वाली जो वैल्यू है उसके लेफ्ट का एरिया आपको निकालना है, तो उसका जो लेफ्ट का एरिया है, जैसे ये हमारा ये डिस्ट्रीब्यूशन कर्व होता है, आपको मान लो ये वाली वैल्यू दे दी इसने माइनस में, अब ये कह रहा है कि इसके लेफ्ट का एरिया निकालो आप, लेकिन वैल्यू आपको माइनस में दे रखी है, तो ये हमें पता है कि जो सिमेट्रिक कर्व होता है तो जो ये एरिया निकलेगा वही ये वाला एरिया निकलेगा। तो हम क्या करेंगे, इसके राइट वाला एरिया ही निकालेंगे, और राइट वाले एरिया को कैसे लिखेंगे, one minus f of two point seven. तो कभी भी माइनस में अगर वैल्यू आती है लेस देन में तो सीधा आप लिखो one minus f zero point eight four. Zero point eight four की वैल्यू आपको टेबल से मिल जाएगी कितनी, zero point seven nine nine five, zero point seven nine nine five minus करो, ये आपका आंसर आ गया zero point two zero zero five. अब यहाँ पर अगर हम बात करें, यहाँ पर लिमिट दे रखी है जीरो से लेकर वन पॉइंट फोर फाइव तक, तो हम इसमें क्या करेंगे, ये कह रहा है कि भाई जीरो से मान लो जीरो आपका हो जाता है इधर, जैसे हम डिस्ट्रीब्यूशन कर्व बनाएं तो जीरो हमारी वैल्यू इधर है, तो ये कह रहा है कि जीरो से वन पॉइंट फाइव तक का जो एरिया है ये आपको फाइंड करना है, यानी ये वाला एरिया फाइंड करना है। तो ये वाला एरिया फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे कि हम इसका एरिया निकालेंगे वन पॉइंट फोर फाइव का, और उसमें से ये जो लेफ्ट वाला एरिया है ये माइनस कर देंगे। हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर, हम वन पॉइंट फोर फाइव यानी एफ वन पॉइंट फोर फाइव लिखेंगे तो उससे क्या आएगा हमारे पास, ये वाला सारा एरिया आएगा। अब उसमें से जो पी जीरो का एरिया है वो हम माइनस कर देंगे, मतलब ये वाला एरिया हम माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर जब भी इस तरह से आपको लिखा हुआ मिलेगा तो आपको क्या करना है, एफ ऑफ वन पॉइंट फोर फाइव जो बड़ी वाली वैल्यू है एफ ऑफ वन पॉइंट फोर फाइव, उसमें से माइनस कर देना आपकी जो छोटे वाली वैल्यू है उसको। अब एफ वन पॉइंट फोर फाइव की वैल्यू है टेबल में zero point nine two six five, और एफ जीरो, एफ जीरो नहीं जो सेंटर में होता है, सेंटर में जो पॉइंट आता है उस पर वैल्यू होती है जीरो पॉइंट फाइव, तो यहाँ पर वैल्यू आएगी जीरो पॉइंट फाइव। इसमें से इसको माइनस करेंगे तो आएगा zero point four two six five, ये हमारा आंसर आ जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन जब फिफ्थ पार्ट है, सिक्स पार्ट है, सेवन्थ पार्ट है, एट पार्ट है, सारे एक से करने में एट पार्ट और करा देता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो किसी तरह के। तो एट पार्ट में भी आपको ऐसी लिमिट दे रखी है, लिमिट में क्या करेंगे, इसमें से इसको माइनस कर देंगे, तो f of minus one point three eight में से माइनस करना है माइनस थ्री पॉइंट जीरो वन को। अब जो माइनस वाली वैल्यूज़ है उनको आप कैसे लिख सकते हो, वन माइनस दिस, यानी इसको लिख सकते हैं one minus f of one point three eight, इसको लिखोगे one minus f of three point zero one. अब यहाँ से आप इसकी ब्रैकेट खोलोगे तो ब्रैकेट खोलेंगे, इस वन से ये वन हो जाएगा कैंसिल, ये माइनस में टर्म आई, ब्रैकेट खोलने के बाद ये माइनस माइनस प्लस हो गया, तो माइनस एफ ऑफ 1.38 की जो वैल्यू है वो आपको टेबल में मिलेगी कितनी, 0.9162, माइनस 0.9162 और एफ 3.01 की जो वैल्यू है वो है 0.9987। दोनों को कर दो माइनस, माइनस किया तो क्या रह गया, माइनस तो कर ही लोगे अपने आप मेरे ख्याल, ठीक है चलो कर देता हूँ कोई नहीं। सेवन माइनस टू, ये कहोगे सारे क्वेश्चन छोड़ते जा रहे हो सर, गलत बात है। Eight minus six two, nine minus one eight, nine minus nine zero, तो आंसर आया 0.0825। अब मेरे ख्याल किसी भी पार्ट को करने में आपको दिक्कत नहीं होगी, माइनस वाला भी मैंने बता दिया आपको, ग्रेटर वाला भी बता दिया, लेस वाला तो डायरेक्टली हो ही जाएगा तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी, फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए ही है, कमेंट करो और मुझे बताओ कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड, अगर मैं कहूँ कि फर्स्ट क्वेश्चन की तरह ही है, बस एक स्टेप एक्स्ट्रा है, एक स्टेप एक्स्ट्रा है। क्या स्टेप एक्स्ट्रा है? पिछले वाले में जो वैल्यू आपको दे रखी थी, जो भी वैल्यू हमें दे रखी थी वो इन टर्म ऑफ जेड दे रखी थी। अब क्या दे रखा है आपको value in term of x दे रखी है। तो ये जो एक्स में जो वैल्यू है, जो random variable यहाँ एक्स है, उसको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा जेड में। अब जेड में कन्वर्ट करने के लिए फार्मूला क्या होता है हमारे पास, ये भी हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। तो x minus mu divided by standard deviation, ये फार्मूला था। <coughs> तो जो भी यहाँ पर x की वैल्यू आ रही है उसको आप वहाँ पर पुट करेंगे और आपको मीन दे रखा है, मीन मतलब म्यू दे रखा है आपको 12, standard deviation दे रखा है आपको 3। अब आपको जो फर्स्ट पार्ट है उसके अंदर x की वैल्यू लेस देन 15 है, x की वैल्यू लेस देन 15 है, लेकिन हम यहाँ पर 15 पुट करके z की वैल्यू निकालेंगे, यानी जो भी वैल्यू आएगी z की वैल्यू उससे कम ही आएगी, बात एक ही है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर x की जगह 15 पुट कर देंगे तो क्या होगा, देखिए यहाँ पर z कितना आ गया हमारे पास, x, अ, x की जगह पुट करना आपको 15, म्यू आ गया आपका 12 माइनस थ्री, तो ये आ गया थ्री अपॉन थ्री यानी 1। तो इसको हम इन टर्म ऑफ z कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे P z less than one. Less than one क्यों आएगा, क्योंकि x भी लेस देन 15 था, तो 15 को पुट करने से z की वैल्यू 1 आ रही है, इसलिए लिखेंगे हम लेस देन 1। अब z less देन 1 का मतलब है हम इसको लिख देंगे एफ वन। अब जो एफ वन है उसकी वैल्यू क्या है, अब एफ वन की वैल्यू यानी आप 1.0 पे जाके वैल्यू देखेंगे तो आएगी आपके पास 0.843, 8413, ये आपका आंसर आ जाएगा।
तो ऐसे हर क्वेश्चन में आपको बस वैल्यू निकालनी है। अब यहाँ जो कंटिन्यूस वेरिएबल होता है उसके अंदर अगर ग्रेटर देन का साइन हो या लेस देन का साइन हो, वैल्यू आपकी उसी उसी तरीके से निकलेगी। मतलब ग्रेटर देन के साथ इक्वल्स टू हो या फिर इक्वल्स टू ना हो, वैल्यू आपकी उसी तरीके से निकलेगी, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। यानी जो सेकंड पार्ट है उसमें अगर आप वैल्यू निकालोगे जेड की तो ये आ जाएगा eighteen minus twelve upon three, ये आ गया सिक्स अपॉन थ्री मतलब टू आ गया। अब आपको Probability फाइंड करनी है यहाँ पर z greater than equals to two. तो ग्रेटर देन इक्वल्स टू टू हो या ग्रेटर देन टू हो, दोनों को एक ही तरीके से आपको निकालना है। अब ग्रेटर देन वाले में क्या बताया था, जैसे पिछले क्वेश्चन में करा था, वन में से आप एफ टू को माइनस करो, तो वन में से एफ टू को माइनस करेंगे, एफ टू की वैल्यू हमारे पास है zero point nine seven seven two. सारी वैल्यूज हम टेबल से देख रहे हैं, ठीक है, अपने मन से कुछ नहीं है, या तो आपको वैल्यू क्वेश्चन में मिलेगी या टेबल मिलेगी। Ten minus two eight, nine minus seven two two और जीरो पॉइंट जीरो, तो आंसर आया zero point zero two two eight. Third question less than nine इसकी तरह करो, ग्रेटर देन सिक्स इसी तरह करो। फिफ्थ पार्ट पे चलते हैं। फिफ्थ पार्ट में z की हमारे पास दो वैल्यू निकलेंगी, क्योंकि x की जो रेंज आपको दे रखी है ट्वेल्व से लेकर ट्वेंटी वन, तो x अगर ट्वेल्व है तो वैल्यू क्या होगी, ठीक है, if x equals to twelve तो z कितना हो जाएगा, twelve minus twelve upon three, तो निकालने की ज़रूरत है नहीं, जीरो के जीरो ही आएगा। अगर ट्वेंटी वन हुआ तो, अगर x twenty one है तो z कितना आ जाएगा, twenty one minus twelve upon three, nine upon three यानी थ्री आ गया। तो यानी जो Probability यहाँ पर बनी किसकी बनी, जीरो से लेकर थ्री तक की Probability बनी। अब ये जो रेंज है इसको हम कैसे लिखते हैं, इसको लिखेंगे हम f of three minus f of zero. तो f of three minus f of zero का मतलब हो गया कि जो एफ थ्री है उसकी वैल्यू टेबल से आप निकाल लो और उसकी वैल्यू मिलेगी zero point nine nine eight six, zero point nine nine eight six में से जीरो जीरो की वैल्यू निकालने की जरूरत ही नहीं है, जीरो पॉइंट फाइव होती है। अगर एफ जीरो की वैल्यू कहीं पूछ लिया आपको कोई टेबल में नहीं दी सर, तो वही गड़बड़ मत कर देना, एफ जीरो की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव ही होती है, ठीक है, वो पुट कर देना, कहीं उसके लिए भी कहोगे टेबल तो है ही नहीं, क्या करें क्या करें। इसमें से इसको माइनस करो तो आ जाएगा zero point four nine eight six, ये हमारा आंसर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर सेकेंड में। अब वो चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर, इसका स्क्रीनशॉट लेते रहो, कई बार आपकी शिकायत रहती है सर स्क्रीनशॉट का टाइम नहीं देते, भाई पूरा टाइम दे रहा हूँ, आराम से लो, एच डी क्वालिटी में लो बिल्कुल। अब यहाँ पर आपको उल्टा करना है, अब यहाँ उल्टा करना, उल्टा करना मतलब आपको उल्टे खड़े नहीं होना है, ठीक है। उल्टा करने का मतलब है कि यहाँ आपको एरिया दे रखा है, आपको जेड बताना है, ठीक है। The area to the left of Z, Z के जो लेफ्ट का एरिया है वो आपको दे रखा है zero point nine seven five zero. तो आपको क्या करना है, सीधा जो एफ जेड की वैल्यू आपको दे रखी है इस क्वेश्चन के अंदर, ये कह रहा है कि जो एफ जेड है ये zero point nine seven five zero है। अब टेबल में जाओ और zero point nine seven five zero कहाँ पर आ रहा है ढूंढना पड़ेगा, थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा। Zero point nine seven five zero कहाँ पर आ रहा है, ये मिलेगा आपको zero point sorry one point nine six पर। तो इसका मतलब जो z की वैल्यू आ जाएगी, आ जाएगी one point nine six. Second part में कह रहा है area between zero and z, zero और z के बीच का एरिया दे रखा है zero point four seven five zero. तो उनके बीच का एरिया कैसे निकालते हैं, जो बाद वाली लिमिट है उसमें से पहले वाली माइनस करते हैं। तो ज़ीरो और z है तो इसका मतलब ये आपको दे रखा है इसने F Z minus F zero, इसकी वैल्यू दे रखी है zero point seven five zero. अब आपको पता है जो एफ ज़ीरो है उसकी वैल्यू तो ज़ीरो पॉइंट फाइव होती है, तो यहाँ पर आप ज़ीरो पॉइंट फाइव पुट कर दो, इसको उधर लेके जाएंगे तो एफ जेड की वैल्यू आ जाएगी zero point nine seven five zero, ये तो वही आ गया, ये तो यही आ गया zero point nine seven five zero, यानी जेड यहाँ पर भी आ गया वन पॉइंट नाइन सिक्स। तो फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट दोनों में हमारा सेम आंसर आ रहा है। अब थर्ड पार्ट की बात करते हैं। थर्ड में कहता है कि area to the right of Z, जो z की वैल्यू हमारे पास कर्व में है उसके राइट वाला एरिया दे रखा है। अब राइट वाला एरिया हम कैसे निकालते थे कि वन में से एफ जेड है उसको माइनस करते थे, उससे हमारे पास राइट वाला एरिया आता था। और राइट वाला एरिया है कितना, zero point one three one four. इसको इधर ले जाओ, इसको इधर लाओ, तो एफ जेड की वैल्यू क्या बनेगी, ten minus four six, nine minus one eight, nine minus three six, nine minus one eight. तो वैल्यू बनी zero point eight six eight six. अब ये zero point eight six eight six table में जाओगे तो कहाँ मिलेगा, ये मिलेगा वन पॉइंट वन टू पर। तो z की वैल्यू आ गई वन पॉइंट वन टू। ये भी एरिया टू द राइट निकालना है, सेम इसी तरीके से करना। Area between minus z and z, तो माइनस जेड और जेड के बीच का एरिया निकालेंगे, यानी फिफ्थ पार्ट करते हैं। तो एफ जेड में से माइनस कर दो एफ ऑफ माइनस जेड, जब रेंज दी होती है तो उसका बीच का एरिया से निकाल रहे हैं। अब जो माइनस जेड होता है उसको हम लिख सकते हैं माइनस वन माइनस, ये माइनस तो ये आ गया, इसकी जगह लिखेंगे minus one of F Z. तो ये आ गया एफ जेड, ये हो गया एफ जेड, ये प्लस में हो जाएगा, यानी two times of F Z minus one. और इसका एरिया कितना था, zero point nine zero three zero. अब ये जो ज़ीरो पॉइंट नाइन थ्री ज़ीरो में वन उधर जाके हो जाएगा प्लस, तो ये बन जाएगा two times of F Z equals to one point nine zero three zero. Two से इसको डिवाइड कर दो तो आ जाएगा zero point nine five one five. अब zero point nine five one five अगर आप देखोगे टेबल में तो ये मिलेगा आपको 1.66 पर, तो z की वैल्यू आ जाएगी 1.66। तो इस तरह से question number first, second, third आप बड़े आराम से कर सकते हो। उसके बाद के जो क्वेश्चंस हम करेंगे तो बाद के जो क्वेश्चंस हैं लगभग लगभग सेम ही तरीके से आपको करने हैं। कैसे कर रहे हैं थोड़ा सा समझ लेते हैं हम यहाँ पर। जैसे फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन में आपको इसने बताया कि for a certain type of laptop the charging time of batteries is normally distributed with mean 50 hours. Mean आपको दे रखा है 50 आवर्स, यानी म्यू की वैल्यू दे दी, standard deviation दे दिया 15 hours. Utkarsh has one of these laptops. अब उत्कर्ष के पास उन लैपटॉप में से कोई एक लैपटॉप है। Find the probability that the charging time of battery will be between 50 and 70। तो जो बैटरी का चार्जिंग टाइम है वो 50 से 70 के बीच में रहता है, इसकी Probability आपको बतानी है। अब इसकी Probability बताने का मतलब है, ये कह रहा है कि probability of x lies between 50 and 70, तो ये आपको निकालना है। अब ये हम निकाल तो निकालते तो आ रहे हैं, पहले हमें करना क्या है, यहाँ पर x की टर्म्स में आपको ये दे रखा है तो पहले आपको इसको z में कन्वर्ट करना है। अब z में जब आप कन्वर्ट करेंगे तो x की वैल्यू अगर 50 है तो z आप निकालोगे x माइनस म्यू, म्यू की वैल्यू है 50 अपॉन में standard deviation, तो ये तो भाई जीरो आ गया। अगर x की वैल्यू 70 है तो z की वैल्यू आ जाएगी 70 माइनस 50 अपॉन 15, तो ये कितना आएगा 20 अपॉन 15, 5 से इसे काट दो तो आ जाएगा 1.33। डेसिमल के बाद दो प्लेस तक निकाल लो। तो इसको अगर हम कन्वर्ट करें z में तो ये बनेगा 0 से 1.33 तक। अब इसकी वैल्यू निकालने के लिए हम इसको लिखेंगे f one point three three minus f of zero. अब f one point three three table में जाओ, टेबल में जाओ, वैल्यू मिल गई zero point nine zero eight two और उसमें से एफ ज़ीरो होता है 0.5 माइनस करो, आंसर भरा 0.4082। ये आपका हो गया इसका आंसर क्वेश्चन नंबर फोर्थ का। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर अगर फिफ्थ की बात करें, फिफ्थ की अगर बात करें, क्वेश्चन इसमें है हमारे पास 11 12 13 14 क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं तो जी फिफ्थ आया हमारे पास।
फिफ्थ में भी कहता है the life time of an item produce by a machine is normally distributed with mean 12 months and standard deviation 2 months. Mean दे दिया, standard deviation दे दिया। Find the probability that an item produce by this machine, तो उस मशीन के द्वारा जो आइटम प्रोड्यूस होगा वो कब तक चलेगा, less than 7 month, between 7 and 12 months, more than 14 months. तो आपके पास तीन कंडीशन है यहाँ पर। मीन आपको ये दे रखा है इसने 12, standard deviation दे रखा है 2। अगर हम फर्स्ट पार्ट की बात करें तो यहाँ Probability पूछ रहा है आपसे लेस, लेस देन 7। तो इसके हिसाब से अगर हम z फाइंड करें तो 7 माइनस ट्वेल्व अपॉन में 2, ये आ जाएगा माइनस फाइव अपॉन टू यानी माइनस टू पॉइंट फाइव। तो आपको फाइंड करना है z less than minus two point five. अब लेस देन का मतलब है आप लिखेंगे f माइनस टू पॉइंट फाइव, और f अगर नेगेटिव होता है तो इसको हम लिखते हैं 1 माइनस एफ ऑफ 2.5। अब देखिए जो 2.5 की वैल्यू 0.9938 माइनस करेंगे, आंसर आ गया 0.0062। अब सेकंड पार्ट की बात करते हैं जी। सेकंड पार्ट में कहता है कि बिटवीन 7 एंड 12, बिटवीन 7 एंड 12 का मतलब x की जो वैल्यू है आपको 7 से 12 तक के बीच में दे रखी है। तो यहाँ पर x की वैल्यू 7 पर तो हमने निकाला हुआ है, माइनस टू पॉइंट फाइव आएगा, 12 पर निकाल लेते हैं। तो 12 पर कितना आएगा हमारे पास, अगर देखो ये यहाँ पर पुट करेंगे तो ये 12 माइनस ट्वेल्व बाई टू मतलब 0 आएगा। तो सीधा सीधा हमारे पास क्या आ गया कि जो Probability आपको बतानी है माइनस टू पॉइंट फाइव से लेकर 0 तक की बतानी है। तो यानी इसको हम लिखेंगे f of zero minus f of minus two point five. F of zero की वैल्यू हमें पता है 0.5 होती है और एफ ऑफ माइनस टू पॉइंट फाइव की वैल्यू ऑलरेडी हम निकाल ही चुके हैं 0.0062। सीधा आप इसको पुट कर दो, माइनस करो, ten minus two eight, nine minus three six, nine और फोर माइनस जीरो, आंसर आया 0.4938। उसके बाद नेक्स्ट में कहता है मोर देन 14 मंथ्स। तो मोर देन 14 मंथ्स का मतलब आ गया पी एक्स ग्रेटर देन 14। अब ग्रेटर देन 14 है तो 14 के हिसाब से पहले z निकाल लो। तो यहाँ पर पुट करेंगे 14 माइनस 12, तो 14 माइनस 12 2 2 1 आ गया, यानी probability of x, uh, sorry z greater than 1। अब ग्रेटर देन है तो लिखेंगे 1 माइनस एफ ऑफ 1। अब एफ ऑफ 1 की वैल्यू यानी एफ ऑफ 1.0 की वैल्यू है 0.8413।
Ten minus three, nine minus one, nine minus four, nine minus eight, answer आ गया zero point one five eight seven. तो ये आ गया आपके पास क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अगर मैं बात करूं question number six, seventh, eighth, tenth, सारे बिल्कुल एक ही तरीके के क्वेश्चन है, एक ही तरीके से करना है, किसी में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं क्वेश्चन नंबर फिर भी एक क्वेश्चन हम कर लेते हैं, ये सारे तो एक ही जैसे हैं, एक ही जैसे क्वेश्चन है बिल्कुल, ठीक है। आप लोग ट्राई कर सकते हैं क्वेश्चंस में, अगर कोई प्रॉब्लम आती है, कोई प्रॉब्लम वैसे आएगी नहीं, बिल्कुल इसी तरीके से करना है। टेबल आपको देखनी है और हर एक में यही दिया हुआ है। फर्स्ट पार्ट में लेस देन है, जो सिक्स क्वेश्चन है उसमें फर्स्ट पार्ट में ग्रेटर देन दे दिया है, थर्ड सेकंड पार्ट में मोर देन दे दिया है, ये फिर लास्ट में दे दिया, भाई इतना ही फ़र्क है, बाकी सब कुछ बिल्कुल एक जैसे ही आपको करना है। तो हम क्वेश्चन नंबर सीधा चलते हैं नाइन्थ पर। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में कहता है the test score of a university entrance test are normally distributed with mean 500 marks, standard deviation 100 marks. A student get admission if he scored marks better than at least 70% student. एक स्टूडेंट को उस यूनिवर्सिटी में एडमिशन तभी मिलता है जब उसके मार्क्स कम से कम 70% स्टूडेंट से बेटर हैं, ठीक है। A student is selected at random and known to have a score of 585। एक स्टूडेंट चूज किया गया, अब उस स्टूडेंट के मार्क्स आए 585। तो आपको ये पता लगाना है कि find whether the student will get admission in the university और नॉट। तो उस स्टूडेंट को यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो हमें ये पता करना पड़ेगा कि उसने कंडीशन ये दी थी कि कम से कम 70% स्टूडेंट से उसके मार्क्स ज़्यादा होने चाहिए। तो हम ये पता करते हैं कि जो उसके मार्क्स आए हैं उसके हिसाब से उससे नीचे जो मार्क्स लाने वाले हैं या उससे कम जो मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट्स हैं वो कितने हैं। अगर उनकी परसेंट 70 से कम हुई या 70 भी हुई तो एटलीस्ट 70 बोला है ना, बेटर देन एटलीस्ट 70, हाँ, तो उसकी अगर परसेंटेज 70 तक हुई तो इसका मतलब एडमिशन उसको मिल जाएगा, क्योंकि हम उससे कम मार्क्स वाले, वाले ले रहे हैं कि उससे कम मार्क्स वाले कितने स्टूडेंट हैं। तो चलिए हम निकालते हैं। मीन आपको दे दिया यहाँ पर 500, standard deviation दे दिया आपको 100 और एक्स आपको दिया हुआ है 585। पहले आप इसको z में कन्वर्ट कर लो, 585 माइनस 500 डिवाइडेड बाय 100, तो ये आ जाएगा जी 0.85। यानी हमें Probability जो फाइंड करनी थी, हमें फाइंड करनी थी x less than 585, यानी इससे जो कम मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट हैं उनकी Probability कितनी है। तो इसको अगर जब हम z में कन्वर्ट करेंगे तो ये बन जाएगा z less than 0.85, यानी f ऑफ 0.85 आपको निकालना है और f ऑफ 0.85 की जो वैल्यू है वो होती है 0.8023।
zero point eight zero two three. अब इसको अगर मैं परसेंटेज में कन्वर्ट करूँ तो ये आ जाएगा 80.23%। यानी इससे जो कम मार्क्स लाने वाले जो स्टूडेंट हैं वो 80.23% हैं, इससे कम लाने वाले हैं, यानी इसकी जो परसेंटेज है वो इससे ज़्यादा है। अब इससे ज़्यादा उसने क्या बोला था कि भाई मार्क्स जो है कम से कम 70% स्टूडेंट से ज़्यादा होनी चाहिए, तो 70% तो ऑब्वियसली वो ज़्यादा हो गया, क्योंकि वो तो इससे भी ज़्यादा है, इससे भी ज़्यादा मतलब 81 या कुछ जि-, जितना भी आगे होगा, ठीक है, 81 कुछ उससे आगे है, तो इसका मतलब है कि उसको यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाएगा, ठीक। Therefore he got, he got the admission. उसके बाद देखते हैं हम जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेंथ क्वेश्चन जो हमने पीछे किया था उसी की तरह क्वेश्चन है, तो वो हम स्किप कर रहे हैं, वो आपको ट्राई करेंगे। क्वेश्चन नंबर चलते हैं हम इलेवेंथ पर। इलेवेंथ, ये तो टेंथ है। इलेवेंथ क्वेश्चन में इसमें बताया गया आपको कि the monthly salary of a worker in a certain factory are normally distributed with mean 5000 and standard deviation 500। Mean आ गया हमारे पास, standard deviation आ गया, मीन 5000 है, standard deviation 500 है। If there are 14 workers getting more than rupees 6500 per month salary, अगर उसमें से 14 वर्कर ऐसे हैं जिनकी सैलरी 6500 से ज़्यादा है, then find the total number of worker in the factory. तो आपको ये बताना है कि फैक्ट्री के अंदर नंबर ऑफ वर्कर कितने हैं। अब इसने हमें ये नंबर ऑफ जो वर्कर है उसका दिया जिनकी सैलरी 6500 से ज़्यादा है, उनका नंबर उसने दे दिया हमें 14 वर्कर है। तो इसका मतलब हम पहले इसकी Probability निकालते हैं कि ऐसे एम्प्लॉय कितने हैं जिनकी सैलरी 6500 से ज़्यादा है, क्योंकि उसका नंबर ऑफ वर्कर इसने दिया हुआ है हमें। तो हम x की वैल्यू अगर लेते हैं 6500, तो उसके हिसाब से पहले इसको z में कन्वर्ट करो। 6500 माइनस 5000 डिवाइडेड बाय 500, तो ये आ जाएगा जी 1500 डिवाइडेड बाय 500, मतलब आ गया 3। तो आपको वैल्यू निकालनी है z की लेस देन, ग्रेटर देन 3, ठीक है, क्योंकि आपको क्या निकालना था, आपको निकालना था x ग्रेटर देन 6500, तो ये चेंज हो गया, इसमें बन गया। अब ग्रेटर देन की वैल्यू निकालने के लिए 1 में से माइनस करते हैं, तो 1 माइनस एफ ऑफ 3, तो 1 माइनस एफ ऑफ 3 आया आपके पास 0.9986।
इसको माइनस करा, 9 में से 8 गए 1, तो इसकी Probability आ गई 0.0014। ये किसकी Probability आई है? ये उसकी Probability आई है कि जो टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय जिनकी सैलरी 6500 से ज़्यादा है। अब हम मान लेते हैं कि भाई टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉय है कितने, वही वो पूछ रहा है कि लेट टोटल एम्प्लॉय, ये मान लिया हमने x, तो x को अगर हम इसकी Probability से मल्टीप्लाई करें, जो Probability किसकी निकली है, Probability निकली है उनकी जिनकी सैलरी 6500 से ज़्यादा है, तो x से अगर हम इसको मल्टीप्लाई करें तो वो हमारे पास कितना बनेगा, वो बनेगा 14 वर्कर, क्योंकि 14 वर्कर ऐसे थे जिनकी सैलरी इससे ज़्यादा थी। तो यहाँ से डेसिमल आप हटा दो, 14 से 14 कैंसिल, इसको आप इधर ले जाओ, x आ जाएगा 10,000। तो टोटल नंबर ऑफ वर्कर वहाँ पर जो काम करते हैं वो है 10,000। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ पे चलते हैं। ट्वेल्थ क्वेश्चन में, ट्वेल्थ में कहता है कि if x is normally distributed with mean, mean 10, standard deviation 1.5, find x such that p x greater than x is equals to 0.0038। अब यहाँ पर ये जो x आ रहा है ना, इसकी वैल्यू आपको बतानी है। तो इसकी वैल्यू बताने के लिए पहले इसको z में कन्वर्ट करना पड़ेगा। आप, आपको सर z में कैसे कन्वर्ट करें, x की तो वैल्यू नहीं है, कोई बात नहीं भैया नहीं है तो ऐसे ही लेके चलते हैं। तो z का जो फार्मूला होता है उसके हिसाब से हम करेंगे x minus mean upon standard deviation. तो जो x की वैल्यू ये थी इसको z में कन्वर्ट करेंगे तो ये वैल्यू आएगी। इसका मतलब ये हुआ Probability ऑफ z, यहाँ ग्रेटर देन है तो ग्रेटर देन का साइन लगाओ, x minus ten upon one point five, इसकी वैल्यू हमारे पास ये है। अब जो ग्रेटर देन होता है तो उसको हम कैसे लिखते हैं, वन माइनस एफ ऑफ जो भी यहाँ पर आएगा वो लिख देंगे। ये माइनस में टर्म है, इसको उधर ले जाओ और इसको इधर लाके माइनस करो, तो इसका मतलब f of x minus ten की जो वैल्यू है ये बनेगी टेन माइनस वन में से माइनस करेंगे, ten minus eight, nine minus three, nine minus zero, nine minus zero, तो ये वैल्यू आ जाएगी zero point nine nine six two. अब टेबल में जाके आपको ये देखना पड़ेगा कि F zero point nine nine, F की जो वैल्यू है zero point nine nine six two ये कहाँ पर होती है, ये वैल्यू होती है टू पॉइंट सिक्स सेवन पर।
तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं 2.67, क्योंकि इस पर वैल्यू इसके बराबर होती है। अब यहाँ से दोनों का आप कंपेयर करोगे तो x minus ten upon one point five is equals to two point six seven. अब 1.5 को इधर 2.67 से कर दो मल्टीप्लाई, तो ये बनता है four point zero zero five, four point zero zero five. अब माइनस टेन को वहाँ प्लस कर दो, x की वैल्यू आ जाएगी 14.005। अब ये अप्रोक्सीमेटली क्लोज है 14 के, तो x की वैल्यू आप ले सकते हो खाली 14। तो क्वेश्चन नंबर 13 में कहता है कि company conducted an IQ test for a randomly selected 50 employee. एक कंपनी है, उसने 50 एम्प्लॉय को सिलेक्ट किया रैंडमली और उनका एक आईक्यू टेस्ट किया, यानी इंटेलिजेंट क्वेश्चन टेस्ट किया। इंटेलिजेंट क्वेश्चन जितना अच्छा होता है उतना माना जाता है कि बंदा जीनियस है, ठीक है। A volunteer A scored 74 out of the possible 120 points. जो पॉसिबल पॉइंट्स थे हमारे पास 120 थे, यानी टोटल मार्क्स 120 थे, तो उसमें से 74 पॉइंट उसको मिल रहे हैं। If the average IQ test score was recorded as 62, जो एवरेज टेस्ट है, जो एवरेज रिकॉर्ड है इसका आईक्यू का, वो 62 है, तो उसकी जो वैल्यू है वो तो अबव एवरेज आ रही है, अबव एवरेज आ रही है तो भाई जीनियस है ये बंदा। And the standard deviation was 11, और standard deviation उसका 11 है। तो दो चीज़ आपके पास यहाँ से क्लियर आ गई कि इसका जो मीन है वो 62 है, standard deviation 11 है, और उसको जो मार्क्स मिले हैं वो हो गया x। अब आपको बताना है कि how well did the volunteer A perform in the test as compare to other volunteer. जो बाकी के वॉलंटियर्स थे उनके मुकाबले ए की परफॉर्मेंस कैसी थी। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, हम निकाल लेते हैं x की वैल्यू लेस देन 74 निकाल लेते हैं, मतलब उससे जो कम परफॉर्म करने वाले हैं उनकी Probability कितनी है। तो probability of x less than 74 ये हम फाइंड करते हैं। अब x की वैल्यू अगर 74 है तो z की वैल्यू क्या है, तो 74 माइनस 62 अपॉन में 11, 4 माइनस 2 2, 7 माइनस 6 1, 11 से इसको डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास 1.09। तो यानी आपको वैल्यू फाइंड करनी है z less than 1.09 की, यानी 1 माइनस एफ ऑफ 1.09। तो अब 1.09 की जो वैल्यू है वो है 0.8621, लेस देन है, सॉरी लेस देन है, तो, तो इसको हम f में कन्वर्ट करेंगे तो ये आ जाएगा f 1.09, क्योंकि लेस देन का साइन है। अब 1.09 की जो वैल्यू है वो है 0.8621, तो ये जो Probability किसकी निकली है, जिन्होंने इससे कम परफॉर्मेंस दी। यानी अगर हम यहाँ पर ये निकालें कि आपके पास टोटल एम्प्लॉय कितने थे, इसने नंबर ऑफ एम्प्लॉय पूछा ना कि how well did the volunteer A perform in the test as compare to other volunteer. तो टोटल नंबर ऑफ वॉलंटियर कितने थे आपके पास, 50 थे। तो number of volunteer who perform under than 74, ठीक है, या बिलो, बिलो ए कह सकते हो आप। तो number of volunteer whose performance is below A, ठीक है, इंग्लिश ऐसी है भाई, थोड़ा अपने आप ढंग से लिख लेना स्टेटमेंट में। तो अब यहाँ पर क्या है, 0.862 ये Probability निकली है और नंबर ऑफ एम्प्लॉय हमारे पास 50 है। 50 से आप इसको कर दो मल्टीप्लाई, तो कितना आ जाएगा आपके पास, 0 आ गया, 5 आ गया, पाँच दूनी दस, पाँच एक तीस और एक इकतीस, पाँच अट्ठे चालीस और तीन चालीस और तीन तैंतालीस, डेसिमल आ जाएगा यहाँ पर। तो 43.1050 का मतलब उसको राउंड ऑफ करेंगे तो 43 एम्प्लॉयज़ से उसकी परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर है, यानी उससे जो नीचे हैं वो 43 नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ हैं। केवल 6 एम्प्लॉयज़ ऐसे हैं जो कह सकते हैं कि उससे बराबर हो सकते हैं या उससे ज़्यादा हो सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 में कहता है कि on an average ceiling fan manufactured by Jagdeep corporation last 300 days with a standard deviation of 50 days. ये कह रहा है कि ऑन एन एवरेज जो सीलिंग फैन मैन्युफैक्चरर है जगदीप कॉरपोरेशन, उसका जो फैन है 300 दिन में से एवरेज 300 दिन तक चलता है with a standard deviation of 50 days. तो म्यू आ गया आपके पास 300 और standard deviation आ गया 50। Assuming that the ceiling fan life is normally distributed, what is the probability that a ceiling fan will last at most 365 days? तो ज़्यादा से ज़्यादा वो 365 डेज तक कब चलेगा, उसकी Probability क्या होगी। तो यानी हमें निकालना है Probability ऑफ एक्स। एटमोस्ट का मतलब होता है ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा नहीं होगा, उससे कम हो सकता है। तो लेस देन इक्वल्स टू 365। तो अगर एक्स की वैल्यू 65, 365 है तो जेड की वैल्यू क्या बनेगी, 365 माइनस 300 डिवाइडेड बाय 50, तो ये आ जाएगा 65 अपॉन 50, 5 से इसे काट देते हैं तो इसकी वैल्यू आई हमारे पास 1.3। अब 1.3 का मतलब हो गया कि अगर हम यहाँ से वैल्यू निकालें z less than 1.3 और f 1.3 की जो वैल्यू होती है, f 1.3 की वैल्यू है 0.9032।
तो ये इसकी Probability आ जाएगी। तो इसी क्वेश्चन के साथ ही ये जो एक्सरसाइज है ये फिनिश हो गई है और आई होप आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी एक्सरसाइज की किस तरह से आपको क्वेश्चंस के करने हैं। और इसके साथ ही साथ ये चैप्टर भी हमारा ख़त्म हो गया है। तो अच्छी तरह से प्रैक्टिस करें, अपने एग्जाम की प्रिपरेशन करें। अगली वीडियो में मिलते हैं बहुत जल्दी। Thanks to all of you.